Hi everyone, hope everybody is doing good. स्वागत है आप सबका एक और नई वीडियो में। सो, आज की वीडियो में हम डिस्कस करने वाले हैं एक Finnifty की strategy. वेल, मैं अपने चैनल पे Finnifty की बहुत ही कम strategy डिस्कस करता था because liquidity की थोड़ी दिक्कत होती थी, लेकिन अब हमें ऐसा लगता है कि लिक्विडिटी की इतनी ज्यादा दिक्कत नहीं होने वाली है एंड इसीलिए अब आप Finnifty को भी Algo Trading कर सकते हैं ऑन अ रेगुलर बेसिस। इसी वजह से आज हम Finnifty की strategy डिस्कस कर रहे हैं एंड आगे भी बहुत सारी Finnifty की अलग अलग स्ट्रैटेजीज हम डिस्कस करेंगे। सो, आज की जो मैं strategy डिस्कस करने वाला हूं Finnifty की, उसमें मैंने ब्रोकरेज भी ऐड किया है, टैक्सेस भी ऐड किया है, स्लिपेजेस भी ऐड किया है एंड ये तीनों चीजें ऐड करने के बाद भी ये strategy 209% रिटर्न दे रही है दो साल में। सो, आप खुद सोच सकते हैं कितनी ज्यादा पावरफुल strategy है, येट बहुत ज्यादा सिंपल strategy है, किसी नए trader को भी एकदम आसानी से समझ आने वाली है। सो, चलिए फिर चलते हैं फटाफट, एक बार strategy देख लेते हैं क्या होने वाली है, उसका बैक टेस्टेड रिजल्ट देख लेते हैं एंड then उसके बारे में बहुत सारी बातें करेंगे। सो, अभी मैं आ गया हूँ Algo Test के प्लेटफॉर्म पे। गाइस, जिन्होंने भी अभी तक लॉग इन नहीं किया, मेरे वीडियो के डिस्क्रिप्शन में ही लिंक है, उसमें जाके आप लॉग इन कर सकते हैं। अगर आप मेरे लिंक से लॉग इन करेंगे आपको बहुत सारे एक्सक्लूसिव Benefits मिलने वाले हैं, वो भी जाके आप चेक कर सकते हैं। सो, यहाँ पे मैंने Finnifty की strategy ऑलरेडी सेव करके रखी है, तो वो एक बार खोल लेते हैं। सो, यहाँ पे Finnifty की strategy है जिसमें एंट्री टाइम रहने वाला है 9:25 एंड एग्जिट टाइम रहने वाला है 2:50। बहुत ही ज्यादा प्लेन strategy है एंड सिर्फ एक ही strategy हम इसमें देखने वाले हैं, मल्टीपल स्ट्रैटेजीज हम इसमें नहीं डालने वाले। सो एंट्री टाइम रहने वाला है 9:25 AM का, एग्जिट टाइम रहने वाला है एग्जैक्टली 2:50 PM। उसके बाद क्या है, हम यहाँ पे कॉल एंड पुट ऑप्शन दोनों ही सेल करेंगे। जो पहले कॉल ऑप्शन हम सेल करेंगे तो वो out of the money one point रहने वाला है एंड पुट ऑप्शन भी out of the money one point रहने वाला है। जैसा आप यहाँ पे Algo Test में भी देख सकते हैं OTM 1 लिखा हुआ है। इसका क्या मतलब होता है कि जिस भी लेवल पे मार्केट चल रही है, अब अगर मान लो 925 पे Finnifty फॉर एग्जांपल 20,000 चल रही है, सो अब वो क्या करेगा, एग्जैक्टली 925 पे वो 20,050 का कॉल ऑप्शन सेल करेगा एंड 19,950 का पुट ऑप्शन सेल करेगा। जिस भी स्ट्राइक प्राइस पे मार्केट एट द मनी पे 925 पे चल रही होगी, उसके 50 पॉइंट्स ऊपर का कॉल ऑप्शन एंड 50 पॉइंट्स नीचे का पुट ऑप्शन वो सेल कर देगा। उसी को बोलते हैं out of the money one option. Well, ये मैं इसलिए ले रहा हूं because trade को थोड़ा सा रूम मिल जाता है ट्रैवल करने का एंड उसकी वजह से अभी आप देखेंगे कि कितना बेटर रिजल्ट मिल जाता है। अब यहाँ पे स्टॉप लॉस हम कितना रखने वाले हैं, स्टॉप लॉस 15% रहने वाला है on each of the leg. So अब अगर मान लो आपने Finnifty का कॉल ऑप्शन सेल किया है 100 का, सो आपका स्टॉप लॉस हो जाएगा one one five hundred and fifteen rupees का। वही सेम चीज पुट ऑप्शन में भी अप्लाई होती है, जितने का भी पुट ऑप्शन आपका सेल हुआ है उस पर आप 15% और डाल के उसका आपको वो स्टॉप लॉस हो जाता है।
एंड बस यही है स्ट्रेटजी, कितनी ज्यादा सिंपल स्ट्रेटजी है। सो, ये जो ये ऑलमोस्ट बस प्लेन वनीला स्ट्रेटजी है, लेकिन इसमें हमने थोड़ा सा चेंज किया है कि यहाँ पे हम exactly ATM at the money का यहाँ पे call and put option sell नहीं करेंगे। हम यहाँ पे 50 points out of the money जाएंगे दोनों में, कॉल ऑप्शन पुट ऑप्शन में, एंड उसको हम सेल करेंगे ताकि हमें मार्केट में थोड़ा सा रूम मिल जाए। एंड अगर मार्केट, अगर फिन निफ्टी थोड़ी सी भी साइडवेज हो जाती है, हमें यहाँ पे बहुत अच्छा प्रॉफिट बन सकता है। एंड हम यहाँ पे स्टॉप लॉस सिर्फ 15% का रख रहे हैं, बहुत ही कम स्टॉप लॉस होने वाला है। उसका रीजन ये है कि अगर मार्केट एक तरफ की ट्रेंडिंग मूव करती है, देन यहाँ पे जो स्टॉप लॉस हिट होता है उसका स्टॉप लॉस छोटा सा होगा, लेकिन जो दूसरा लेग हमें बहुत अच्छा प्रॉफिट दे रहा है वो, वो हमें काफी अच्छा प्रॉफिट कमा के दे सकता है। सो, इसीलिए बस यही सिंपल स्ट्रैटेजी है। तो इसको एक बार मैं आपको बैक टेस्ट रिजल्ट दिखाता हूं, तब आपको यकीन होगा कितनी ज्यादा इफेक्टिव स्ट्रैटेजी है ये। सो बैक टेस्ट रिजल्ट इसका एक बार देख लेते हैं। ये आई थिंक 2021 के, अ, एंड से ही हमें यहाँ पे डेटा मिल जाएगा इसका। यहाँ पे डेटा आ चुका है एंड डेटा आप देखेंगे काफी ज्यादा अच्छा है। अक्टूबर 2021 से ही अवेलेबल है इसका data and up to date, और काफी अच्छा यहाँ पे प्रॉफिट बना के दे रही है ये स्ट्रेटजी। एंड जिसमें ओवरऑल प्रॉफिट वगैरह एंड जिसमें ओवरऑल प्रॉफिट 15 लैक्स का है। लेकिन इससे पहले कुछ जो चार्जेस हैं, जो इंपॉर्टेंट चार्जेस हैं, हम वो भी ऐड कर लेते हैं। उसके बाद मैं आपको रिजल्ट दिखाऊंगा तो वो थोड़ा ज्यादा प्रैक्टिकल होगा। एंड गाइस इसमें मैंने एक और चीज, अ, स्किप कर दी, शायद मैं आपको बताना भूल गया। मैं यहाँ पे लॉट साइज फाइव फाइव लॉट्स का ले रहा हूँ। So individually call option put option दोनों ही फाइव फाइव लॉट्स में हम यहाँ पे ट्रेड करने वाले हैं। उस हिसाब से मैं आपको यहाँ पे स्ट्रेटजी समझा रहा हूँ। सो यहाँ पे आपको चार्जेस है वो भी हम इंक्लूड कर लेते हैं, उसके बाद हमें और ज्यादा प्रैक्टिकल एकदम रिजल्ट मिलेगा। सो सबसे पहले आ जाता है ब्रोकरेज। वेल ब्रोकरेज यहाँ पे मैं फिफ्टीन रुपीज पर ऑर्डर ले रहा हूं। अगर आप ट्वेंटी रुपीज पर ऑर्डर दे रहे हैं देन मेरी ही वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आपको कुछ ब्रोकर्स का लिंक मिल जाएगा, उनके साथ मैंने टाई अप किया है ताकि वो आपको फिफ्टीन रुपीज पर ऑर्डर में भी प्रोवाइड करवा दें ऑप्शन। वेल, अब ये आपके ऊपर है कि आपको फिफ्टीन रुपीज पर ऑर्डर लेना है या ट्वेंटी रुपीज पर ऑर्डर लेना है, वो आपकी कंफर्टेबिलिटी पे होता है। एंड उसके साथ साथ हमें यहाँ पे टैक्सेस एंड चार्जेस भी इंक्लूड करने पड़ेंगे जो अराउंड थर्टी थाउजेंड फाइव फोर्टी रुपीज है। उसके साथ साथ यहाँ पे बहुत ज्यादा जरूरी चीज है स्लिपेजेस, एंड इसीलिए हमें स्लिपेजेस एटलीस्ट 0.5% इंक्लूड करने पड़ेंगे। अब हम जब सारी ही चीजें इंक्लूड कर लेंगे तब हमें जो ये एक्चुअल रिजल्ट आया है यही एक्चुअल रिजल्ट है जो अगर आप लाइव मार्केट में ट्रेड करते हैं आपको यही सेम रिजल्ट मिलने वाला है। सो, अब अगर यहाँ पे देखेंगे ओवरऑल प्रॉफिट कितना है, 13 लाख का ओवरऑल प्रॉफिट है, नंबर ऑफ ट्रेड्स 512 है, एवरेज प्रॉफिट है 2541, विन परसेंटेज है 52, लॉस परसेंटेज 47 एंड एवरेज प्रॉफिट है 9110 on winning trades and average loss है 4787 ऑन लूजिंग ट्रेड्स। मैक्स प्रॉफिट आपका 1,18,000 है, मैक्स लॉस 38,000 है, मैक्स ड्रॉडाउन अगर आप देखेंगे कितना ज्यादा कम है, सिर्फ सिक्सटी फोर थाउजेंड रुपीज का है आपका मैक्स ड्रॉडाउन, जो काफी ज्यादा अट्रैक्टिव है। रिस्क टू रिवॉर्ड आपका बहुत अच्छा आपको मिल रहा है 1.9 का। एक्सपेक्टेंसी आपको बहुत ज्यादा अच्छी मिल रही है 0.53 की। विनिंग स्ट्रीक आपकी 10 डेज है, मतलब 10 दिन लगातार आप इस स्ट्रेटजी में प्रॉफिट करेंगे। लूजिंग स्ट्रीक आपकी 9 डेज है, मतलब 9 कंटिन्यूस डेज आपको लॉसेस हो सकते हैं। सो अगर आपको लॉसेस हो रहे हैं आपको घबराना नहीं है। सो यहाँ पे एक और ऑप्शन मिल जाता है about the margin estimate. So अगर इसको भी कैलकुलेट कर लें तो टोटल जो आपका ओवरऑल मार्जिन लगने वाला है इस पूरी स्ट्रेटजी में फाइव फाइव लॉट्स में अगर आप ट्रेड करते हैं तो सो six lakh twenty two thousand rupees लगने वाला है। उसके अगेंस्ट आपको ओवरऑल प्रॉफिट कितना दिया है स्ट्रेटजी ने, 209% का आपको ओवरऑल प्रॉफिट दिया है एंड मैक्स ड्रॉडाउन सिर्फ 10% का है। अब गाइज अगर आपको कोई ऐसी स्ट्रेटजी दिख रही है जिसका मैक्स ड्रॉडाउन सिर्फ 10% है एंड अगर आपको उस स्ट्रेटजी ने 2 साल के अंदर अंदर ही 200% से भी ज्यादा रिटर्न दिया है, मतलब स्ट्रेटजी डेफिनेटली अच्छी है एंड इसको आप डेफिनेटली ट्रेड कर सकते हैं। वेल स्ट्रेटजी सारी ही अच्छी होती है, अगर कोई भी स्ट्रेटजी सारे चार्जेस डालने के बाद भी अगर अच्छी प्रॉफिटेबल है देन डेफिनेटली स्ट्रेटजी अच्छी है। लेकिन वही है कि बहुत सारी स्ट्रेटजीज में आपको ये चुनना है कि आप कौन सी स्ट्रेटजी को लेके उसको रेगुलर बेसिस पे ट्रेड करना चाहते हैं एंड उसमें से वन ऑफ द strategy ये फिन निफ्टी की हो सकती है, बिकॉज फिन निफ्टी का भी अभी बहुत ज्यादा ट्रेंड चल रहा है, बहुत सारे ट्रेडर्स हैं जो फिन निफ्टी को भी रेगुलरली बेसिस पर ट्रेड करते हैं। उसमें से ही एक ये स्ट्रैटेजी है जो बहुत ही ज्यादा प्लेन वनीला स्ट्रैटेजी है जिसको आप डेफिनेटली ट्रेड कर सकते हैं एंड जेन्युइनली बहुत अच्छा यहाँ पे पैसा कमा सकते हैं। सो आपको मैं इंडिविजुअल डे का भी दिखा देता हूँ तो आपको थोड़ा और ज्यादा आइडिया होगा। सो अगर यहाँ पे सिर्फ इंडिविजुअल अगर आप तो सिर्फ मंडे ने आपको थ्री लाख फोर्टी फोर थाउजेंड का रिटर्न्स दिया है एंड वहीं अगर आप सिर्फ ट्यूसडे को देखेंगे सो इसने आपको 83,000 का प्रॉफिट दिया है। वेल सिर्फ ट्यूसडे जो वीकली एक्सपायरी वाला दिन होता है इसका वो इतना ज्यादा खास नहीं है। एंड अगर आप सिर्फ वेडनेसडे देखेंगे सो इसने फोर लाख फिफ्टी नाइन थाउजेंड का प्रॉफिट बना के दिया है। एंड अगर सिर्फ थर्सडे देखेंगे सो यहाँ पे 1 लाख के आसपास का प्रॉफिट बना के दिया है। और वहीं अगर हम सिर्फ फ्राइडे को देखेंगे सो फ्राइडे को अराउंड 3 लाख का वापस से प्रॉफिट बना के दिया है। सो ओवरऑल अगर आप स्ट्रैटेजी देखेंगे जो फिन निफ्टी का वीकली एक्सपायरी होता है ट्यूसडे का, सिर्फ वीकली एक्सपायरी वाले दिन ये प्रॉफिट इतना अच्छा नहीं बना के दे रहा है, बाकी सारे के सारे दिन बहुत अच्छा प्रॉफिट बना के दे रहा है। मतलब इसको डेफिनेटली ट्रेड तो किया ही जा सकता है। एंड जैसा मैंने बताया कि मैंने सारे के सारे चार्जेस इंक्लूड कर लिए हैं, सो इसके अलावा आपको और कोई चार्ज इसमें इंक्लूड करने की जरूरत नहीं है। एंड जो अब ये रिजल्ट निकल के आ रहा है ये प्रैक्टिकल डेटा है। एंड अगर आप इसको कल से ही लाइव मार्केट में ट्रेड करना शुरू कर देते हैं आपको यही एग्जैक्टली सेम रिजल्ट रेप्लिकेट होने वाला है अपने पी एंड एल में भी। इसके साथ साथ यहाँ पे आप नीचे इसकी पूरी रिपोर्ट देख सकते हैं इंडिविजुअल ट्रेड्स की। एंड अगर आपको स्ट्रैटेजी की फुल रिपोर्ट चाहिए तो मैंने, तो मेरे पास इसका एक पीडीएफ है जो मैं आपको डेफिनेटली भेज दूंगा अगर आपको चाहिए तो। इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मेरा एक व्हाट्सएप नंबर है, उस पर मुझे आप पूछ सकते हैं एंड डेफिनेटली मैं आपको भेज दूंगा, उसमें कोई दिक्कत नहीं है। But it is just that पहले मुझे वो वीडियो भेज दीजिएगा, उसके बाद मेरे से आप पूछ लीजिएगा कि आप कौन सी स्पेसिफिक वीडियो का पीडीएफ मांग रहे हैं, बिकॉज हम बहुत सारी रेगुलर बेसिस पे वीडियो डाल रहे हैं एंड सभी वीडियोस का हम पीडीएफ भेजते हैं। सो इसलिए वो कंफ्यूजन नहीं होनी चाहिए, इसलिए पहले वीडियो भेज दीजिए, वीडियो का लिंक भेज दीजिए मुझे व्हाट्सएप पे, उसी का देन उसके बाद फिर मुझे आप उसी वीडियो का पीडीएफ पूछ लीजिए, तो फिर मुझे भी आसानी से समझ आ जाएगा कि आप एक्चुअली कौन सी स्ट्रैटेजी का पीडीएफ मांग रहे हैं मुझसे। सो गाइस यही है फिन निफ्टी की स्ट्रैटेजी। आई होप आपको स्ट्रैटेजी समझ आई हो। बहुत ज्यादा सिंपल स्ट्रैटेजी है एंड इजीली इसको आप रन कर सकते हैं लाइव मार्केट में, बिकॉज हमने देखा है चार्जेस डालने के बाद भी अच्छा रिजल्ट दे रही है। वेल, अब मैं रेगुलरली कोशिश कर रहा हूं कि मैं रेगुलरली वीडियोस डाल सकूं, बिकॉज बहुत सारे मुझे रिक्वेस्ट आई है about the algo trading videos and इसलिए मैं यही कोशिश कर रहा हूं कि मैं ज्यादा से ज्यादा वीडियो डाल सकूं। सो, इसके साथ साथ अब जो फिन निफ्टी की स्ट्रैटेजी है इसमें हम यही कोशिश करेंगे कि अगर इसमें हम मल्टीपल स्ट्रैटेजीज भी और डाल सकते हैं ताकि उसको भी एक बार मैं ट्रेड करके देखूंगा एंड अगर मुझे वो स्ट्रैटेजी प्रॉफिटेबल लगती है देन उसकी भी मैं वीडियो बना के पब्लिश कर दूंगा। उसके साथ साथ अगर आपके पास भी कोई ऐसी स्ट्रैटेजी है जो आपको लगता है कि प्रॉफिटेबल है देन आप वो मुझे शेयर कर सकते हैं या मुझे कमेंट सेक्शन में भी बता सकते हैं, उसको भी हम एक बार डिस्कस करेंगे एंड अगर वो स्ट्रैटेजी मुझे प्रॉफिटेबल लगती है उसको भी फिर मैं डिस्कस कर दूंगा यूट्यूब वीडियो में ताकि हम सबकी हेल्प हो जाए। So that's it about this video today. I hope आपको ये स्ट्रैटेजी अच्छी लगी हो एंड कुछ ना कुछ सीखने को जरूर मिला हो। सो यही था आज के लिए। Thank you for listening with lots of patience. Let's meet in the next video then.